ओम शांति। 6 सितंबर 2023 के ईश्वरीय महावाक्य। पहले सुनते हैं मुरली के मुख्य पॉइंट्स। बाबा ने कहा, भले पुरुषार्थी हो, अभी तक संपूर्ण कोई बना नहीं है, लेकिन कभी कोई बेकायदे चलन नहीं चलनी। तुम्हें बाप का फरमान है, निरंतर मुझे याद करो। बाप की आज्ञा ना मानना भी बहुत बड़ा पाप है। सब आत्माओं का कर्म बंधन अपना अपना है, इसलिए गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए अगर तुम्हें कोई विघ्न आता है तो बाबा से राय जरूर लेनी है। यह पांच विकारों की बीमारी महाभारी है। सुप्रीम सर्जन से दवाई लेते रहेंगे तो माया की बीमारी से बचे रहेंगे। फिर बाबा ने कहा, ज्ञान सागर जो नॉलेज देते हैं उस नॉलेज में तुम्हें तत्पर रहना है। सर्विस के लिए बाप से तुम्हें जो डायरेक्शंस मिले हैं, विशाल बुद्धि बन उन्हें अमल में लाना है। यह है रावण का राज्य। अभी आत्माओं पर विकारों रूपी मैल की छाया पड़ते पड़ते बिल्कुल ही अजामिल बन गई है। इस मैल को उतारना है तो ज्ञान मानसरोवर में डूबे रहो। और लास्ट में बाबा ने कहा, यह पढ़ाई है कमाई, लेकिन जैसे लौकिक कमाई में विघ्न पड़ते हैं, दशाएं बदलती हैं, ऐसे इस रूहानी कमाई में भी बच्चों पर दशाएं बैठती हैं। इसलिए सावधान रहना, ऐसा ना हो माया थप्पड़ मार काला मुंह कर दे। विकारों में गिरा और फट से राहु का ग्रहण लगा, बुद्धि का ताला बंद हो जाता है। यह भी कड़ी गुप्त सजा है। और अब सुनते हैं महावाक्यों को विस्तार से। मुरली का सार, मीठे बच्चे, सर्विस का शौक रखो, विशाल बुद्धि बन सर्विस की भिन्न भिन्न युक्तियां निकालो। जो बातें बिगर अर्थ हैं उन्हें करेक्ट करो। प्रश्न, आत्मा जो अजामिल जैसी गंदी बन गई है उसको साफ करने का साधन क्या है? उत्तर, उसे ज्ञान मान सरोवर में डुबो दो। अगर ज्ञान सागर में डूबे रहे तो आत्मा की मैल साफ हो जाएगी। दूसरा प्रश्न, ब्राह्मणों के लिए सबसे बड़ा पाप कौन सा है? उत्तर, ब्राह्मण अगर बाप की आज्ञा ना माने तो यह बहुत बड़ा पाप है। बाप की पहली आज्ञा है, तुम मुझे निरंतर याद करो, लेकिन बच्चे इसमें ही फेल हो जाते हैं। फिर माया कोई न कोई विकर्म करा देती है।
गीत, छोड़ भी दे आकाश सिंहासन, अब धरती पर आ जा रे। ओम शांति। बच्चों की बुद्धि में क्या आता है? कौन आया है? बाप, टीचर, सतगुरु। बाबा कहते मात पिता अक्षर तो जरूर चाहिए। मात पिता अक्षर भारत में प्रचलित है। तुम मात पिता, पीछे तुम कह सकते हो बाप दादा। वैसे तो मात पिता में बाप दादा आ जाता है, परंतु नहीं, यह समझाने का तरीका है, क्योंकि बाप है, माँ भी जरूर चाहिए। अब माता पहले कौन है? यह है गुह्य ते गुह्य बात जो कोई समझ न सके। क्या प्रजापिता ब्रह्मा होने से भी माता चाहिए? प्रजापिता ब्रह्मा के साथ कोई प्रजापत्नी भी चाहिए? नहीं, प्रजापत्नी नहीं चाहिए, क्योंकि यह मुख वंशावली है, इसलिए ब्रह्मा की पत्नी कोई हो नहीं सकती। यह बहुत गुह्य और गंभीर बातें हैं। इसे समझने और धारण करने के लिए बुद्धि चाहिए। यह एक ही बाप है जो बच्चों के सम्मुख आते हैं। तुम तो समझते हो मात पिता बाप दादा सम्मुख आया है। बच्चे बाहर में सर्विस करते हैं, सेंटर्स पर जो रहते हैं वह यह नहीं समझेंगे कि मात पिता बाप दादा सम्मुख आए हैं। वह समझेंगे फलाने बीके व ब्रह्मा कुमारी आई है, यह मम्मा अडोप्ट की हुई है। सबसे लक्की सितारा जगतम्बा है। यह संभालने के लिए मुख्य है, इसलिए इन पर कलश रहता है। और यह ब्रह्मा तो हो गई ब्रह्मपुत्रा मेल के रूप में, तो सरस्वती जरूर चाहिए। सरस्वती को ही जगत अम्बा कहा जाए। इस मेल को तो जगत अम्बा नहीं कहेंगे। यह बड़ा अच्छा राज है जो कोई भी गीता भागवत में नहीं है। शास्त्रों में कहानियां बैठ लिखी हैं। पाँच हजार वर्ष पहले और पच्चीस सौ वर्ष पहले क्या हुआ था, सो बैठ लिखते हैं। वह नाम रूप देश काल तो कुछ है नहीं, नाटक भी अनेक प्रकार के बनाते हैं। यह बाप बैठ सम्मुख अच्छी रीति समझाते हैं कि बच्चे हरेक बात को पूरा समझ जाएं। इन गीतों में भी कोई बिगर अर्थ अक्षर हैं। अब आकाश तत्व तो यह है, इसमें तो हम बैठे हैं। जिस पारलौकिक बाप को सब याद करते हैं वह कोई आकाश तत्व से आ नहीं है। अगर कृष्ण की आत्मा कहें वह तो यहाँ ही है। सब मुख्य मुख्य आत्माएं धर्म स्थापक आदि यहाँ ही हैं।
कृष्ण की आत्मा भी चौरासीवें जन्म में यहाँ ही है। उनकी आत्मा को तो बुला न सके। यह परम पिता परमात्मा को बुलाया जाता है कि आओ अपना महातत्व निर्वाण धाम छोड़कर वहां से आओ। तुम आत्माओं का सिंहासन तो महतत्व है, आकाश में तो तुम जीव आत्माएं रहती हो। यह मांडवा है खेल चलने का। जब गीत सुनते हो दिल में आपे ही करेक्ट करते जाओ। यह तो जिन्होंने नाटक बनाए हैं उन्होंने ही फिर गीत बनाए हैं। फिल्म शूट करने वालों को भी समझाना चाहिए, इसमें बड़ी विशाल बुद्धि चाहिए। बाबा राय देते हैं सर्विस के लिए। यह ड्रामा जिसने बनाया है उन्हें समझाना चाहिए, उनसे मिलना चाहिए, इतनी समझ चाहिए। बाप तो डायरेक्शन देंगे, बाप को तो जाकर पूछना नहीं है। बाप तुम बच्चों को डायरेक्शन देंगे कि ऐसे ऐसे करो, श्रीमत पर चलो। वास्तव में धरती यह भारत खंड है, भारत में ही उनका आना होता है, भारत ही उनका बर्थ प्लेस है। सभी उस निराकार फादर को ही बुलाते हैं। कृष्ण तो सबका फादर नहीं है। और मुरली जो दिखाते हैं वह कोई काठ की तुतारी तो नहीं है जो कृष्ण के हाथ में देते हैं। मुरली तो वास्तव में ज्ञान की है। गॉडेज ऑफ नॉलेज सरस्वती को कहते हैं, राधे को नहीं कहेंगे, कृष्ण को भी नहीं कहेंगे। यह तो जोड़ी है बाप और बच्चे की। सरस्वती को कहा जाता है गॉडेस ऑफ नॉलेज। तो जरूर प्रजापिता ब्रह्मा, ब्रह्मपुत्रा भी गॉड ऑफ नॉलेज होना चाहिए, लेकिन ब्रह्मा के लिए तो गाया नहीं जाता। गॉड इज नॉलेजफुल कहा जाता है। ब्रह्मा नॉलेजफुल नहीं, गॉड इज नॉलेजफुल. परम पिता परमात्मा ज्ञान सागर हैं, तो जरूर अपने बच्चों को ज्ञान देंगे। पहले पहले इनमें प्रवेश कर इन द्वारा दूसरों को देते हैं। इनमें सब लक्की सितारे आ जाते हैं। ज्ञान सूर्य, फिर ज्ञान चंद्रमा, यह ब्रह्मा हुए। फिर चाहिए ज्ञान चंद्रमा के नज़दीक एक सितारा जो चंद्रमा के सामने खड़ा रहता है, वह बहुत तीखा होता है। उनको ज्ञान लक्की सितारा कहेंगे। उनका नाम सरस्वती रखा हुआ है। सरस्वती बेटी हो गई ना। यह तो बाप भी हुआ, बड़ी नदी भी हुई, बहुत बड़ी नदी है। सब नदियों का मेल सागर में होता है। सागर और नदियों का मेला होता है। सरस्वती भी सागर में मिलती है, उनका मेला नहीं लगता है। मेला ब्रह्मपुत्रा नदी का लगता है। यह नदी वंडरफुल है, मेल है। नदी तो फीमेल को कहा जाता है। यह गुह्य राज बहुत समझने लायक है।
परंतु यह बातें पहले पहले कोई को नहीं बतानी चाहिए। पहले तो लौकिक मात पिता, पारलौकिक मात पिता का राज समझाना चाहिए। लौकिक मात पिता से अल्पकाल क्षण भंगूर सुख का वर्षा मिलता आया है, यह तो पक्का याद रहना चाहिए। दूसरा कोई दो बाप का राज समझा न सके, वह तो जानते ही नहीं। गाते हैं तो मात पिता हम बालक तेरे। अब पिता सर्वव्यापी है तो माता कहाँ गई? ये समझने की बात है ना। मात पिता चाहिए ना। मात पिता कहा जाता है निराकार को, परंतु यह समझते नहीं कि इनको मात पिता क्यों कहा जाता है। वह तो गॉड फादर है। फिर कहते हैं एडम और ईव। एडम ही ईव है, यह नहीं समझते। प्रजापिता ब्रह्मा वही फिर माता हो गई। एडम और ईव अथवा आदम बीबी कहते हैं, परंतु अर्थ नहीं समझ सकते हैं। बच्चे समझ सकते हैं आदम बीबी वास्तव में यह है, बीबी सो आदम है। इनको बीबी आदम दोनों नहीं कह सकते हैं। वह तो है बाप। यह बड़ी पेचीली बातें हैं। भारत में गाते भी हैं तुम मात पिता, ऐसे ही सुनी सुनाई पर गाते रहते हैं, अर्थ कुछ नहीं समझते। सतयुग को बहुत दूर ले गए हैं, लाखों वर्ष कह देते हैं। लॉन्ग लॉन्ग भी कितना, कहानी तो नज़दीक की ही सुनाई जाती है। तुम समझा सकते हो लॉन्ग लॉन्ग अगो, यानी पाँच हजार वर्ष पहले इस भारत में देवी देवताओं का अखंड अटल सुख शांतिमय राज्य था और कोई राज्य नहीं था। यह अक्षर कोई विद्वान आचार्य कह नहीं सकते। देवी देवताओं का राज्य था, मालूम होना चाहिए कैसे स्थापन हुआ, लक्ष्मी नारायण कैसे बने, कैसे उन्हों की राजाई स्थापन हुई। उनके पहले तो कलयुग था, बरोबर कलयुग का अंत अब है और कलयुग के बाद फिर सतयुग होगा। सतयुग सामने आ गया है, जो लॉन्ग लॉन्ग था वह सामने आ गया। चौरासी जन्म लेते लेते अब कलयुग का अंत आकर हुआ है। अभी तुमको कहेंगे पाँच हजार वर्ष पहले इन लक्ष्मी नारायण का सतयुग में राज्य था, अभी नहीं है। अभी टाइम आकर पूरा हुआ है, फिर से लक्ष्मी नारायण का राज्य स्थापन हो रहा है। यह तुम्हारी बुद्धि में है।
जिसके लिए तुम पुरुषार्थ कर रहे हो। यह है समझाने की बात। यह तो सच्ची गीता आदि इसलिए लिखी जाती है कि कोई पढ़कर रिफ्रेश होते रहें। यह जानते हैं जो लिखा जाता है वह फिर प्राय लोप हो जाएगा। यह सच्ची गीता भी नहीं रहेगी। जो तुम लिखते हो वह सच्चा ज्ञान प्राय लोप हो जाना है और साथ साथ शास्त्र भी सब प्राय लोप हो जाएंगे। सतयुग त्रेता में शास्त्र होते नहीं, फिर कल्प पहले जैसे द्वापर से बने थे वैसे बनने लग पड़ेंगे। यह है भक्ति मार्ग की सामग्री। रचना की सामग्री बहुत बड़ी है। तुम ज्ञान सेकंड में ले लेते हो। सारी रचना के आदि मध्यंत को तुम जानते हो। अंगे अखरे अर्थात तिथि तारीख सहित पूरा हिसाब किताब है। चौरासी जन्म सब नहीं लेते हैं, कोई सत्तर, कोई साठ लेते, कोई दो भी लेते हैं। वे सारा मिनिमम और मैक्सिमम का हिसाब है। पीछे आने वालों के जरूर नंबरवार थोड़े थोड़े जन्म होंगे, उनका फिर विस्तार करना फालतू हो जाता है। तुम बच्चे नटशेल में समझ सकते हो। चौरासी जन्म तो है नहीं, चौरासी जन्म भी हरेक नहीं ले सकते हैं। ऐसे ही सिर्फ कह देते हैं चौरासी का चक्र है। चौरासी लाख जन्मों का चक्र नहीं गाया जाता। पाप कपट की छाया पड़ गई है। अब रावण का राज्य है ना, आत्मा पर मैल की छाया पड़ते पड़ते अब बिल्कुल ही अजामिल हो गए हैं। इतनी मैल चढ़ी है जो साफ होती ही नहीं। उस मैल को निकालने लिए फिर गाया हुआ है ज्ञान मान सरोवर, उसमें डूबे रहे। जैसे जंक लगती है तो उनको उतारने के लिए घासलेट में डाला जाता है, ये भी जंक लगी है, इसलिए ज्ञान सागर में डूबे रहो। कोई पानी की नदी व सागर की बात नहीं है। ज्ञान सागर जो ज्ञान देते हैं उस नॉलेज में तत्पर रहना है। गृहस्थ व्यवहार को भी संभालना है। उसमें कोई मत चाहिए तो लेते रहो। हरेक का कर्म बंधन अपना अपना है। सर्जन सबके लिए एक ही दवा नहीं देते हैं। हरेक का कर्म बंधन, हरेक की बीमारी अपनी अपनी है। यह पांच विकारों की बीमारी महाभारी है। इस बीमारी को कोई जानते ही नहीं है। ये कब से शुरू होती है? आत्मा को बीमारी लगने से शरीर को भी बीमारी लग जाती है। आत्मा में दुख पड़ता है तो शरीर में भी पड़ जाता है। यह बातें शास्त्रों में नहीं हैं। वह तो भक्ति मार्ग का भक्ति कांड है। भक्ति का भी बाबा ने बताया है कि पहले होती है अव्यभिचारी भक्ति, फिर रजोगुणी व्यभिचारी भक्ति, फिर व्यभिचारी तमोगुणी भक्ति। जैसी जैसी भक्तों की अवस्था वैसी भक्ति भी हो जाती है।
ज्ञान भी ऐसे उतरता है, पहले सोलह कला, फिर चौदह कला, फिर बारह कला। प्रालब्ध जो बनती है वह फिर उतरती जाती है। तुम बच्चे जानते हो यह कमाई है। कमाई में विघ्न पड़ते हैं, दशाएं बदलती हैं। पूछते हैं हमारे ऊपर कौन सी दशा बैठी हुई है, फिर वह लोग बतलाते हैं। इस सच्ची कमाई में भी बच्चों पर दशाएं बैठती हैं। कोई पर राहु की दशा बैठती है, काला मुंह कर लेते हैं। बृहस्पति की दशा थी, फिर माया ने थप्पड़ लगाया तो राहु की दशा बैठ गई, काम में गिरा और फट से राहु का ग्रहण लगा, ताला बंद हो जाता है। यह है गुप्त कड़ी सजा। वे फिर कभी कह नहीं सकेंगे कि भगवान उवाच काम महाशत्रु है। सन्यासी भी काम महाशत्रु के कारण ही स्त्री को छोड़ चले जाते हैं। यह भी निवृत्ति मार्ग की पवित्रता भारतवासियों के लिए अच्छी है। भारतवासी ही पवित्र से अपवित्र बनते हैं, तो उन्हों को थमाने के लिए ये सन्यासी हैं। मरम्मत के लिए यह पवित्रता है। पवित्रता की ताकत से ही सृष्टि इतना चलती है। अभी तो वे भी पतित बन पड़े हैं, तुम्हें उनकी भी सर्विस करनी है। सर्विस का तुम बच्चों को बहुत बहुत शौक होना चाहिए। बेकायदे कोई भी चलन नहीं चलनी है। भल पुरुषार्थी हो, संपूर्ण तो कोई नहीं बना है, कुछ न कुछ पाप होते रहते हैं। बाप की आज्ञा ना माना यह भी बड़ा पाप है। बाप का फरमान है, निरंतर मुझे याद करो। जानता हूँ कि कर नहीं सकेंगे, परंतु तुम पूरा पुरुषार्थ ही नहीं करते हो। जो करेंगे वह अच्छा पद पाएंगे। अच्छा, मीठे मीठे सिकीलधे बच्चों प्रति मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। रूहानी बच्चों की रूहानी बाप दादा को नमस्ते नमस्ते, गुड मॉर्निंग। धारणा के लिए मुख्य सार। पहली पॉइंट, पांच विकारों की बीमारी से मुक्त होने के लिए सर्जन की राय लेते रहना है। आत्मा पर कोई बीमारी न लगे इसकी संभाल करनी है। सच्ची कमाई करनी और करानी है। कोई भी बेकायदे चलन नहीं चलनी है। राहु की दशा कभी ना बैठे, इसके लिए बाप के फरमान पर सदा चलना है। वरदान, याद और सेवा द्वारा सब चक्करों को समाप्त कर क्षमा पर फिदा होने वाले सच्चे परवाने भव। याद और सेवा द्वारा सब चक्करों को समाप्त कर क्षमा पर फिदा होने वाले सच्चे परवाने भव। जो बच्चे याद और सेवा में सदा बिजी रहते हैं, वह सभी चक्करों से सहज ही मुक्त हो जाते हैं। कोई भी चक्र रहा हुआ होगा तो चक्कर ही लगाते रहेंगे। कभी संबंधों का चक्र, कभी अपने स्वभाव संस्कार का चक्कर। ऐसे व्यर्थ के सभी चक्कर समाप्त तब होंगे जब बुद्धि में सिवाय क्षमा के और कुछ भी ना हो। क्षमा पर फिदा होने वाले क्षमा के समान बन जाते हैं। ऐसे फिदा होने वाले अर्थात समा जाने वाले ही सच्चे परवाने हैं। स्लोगन, जो सच्चे पारस बने हैं उनके संग में लोहे सदृश आत्माएं भी सोना बन जाती हैं। जो सच्चे पारस बने हैं उनके संग में लोहे सदृश आत्माएं भी सोना बन जाती हैं। अच्छा।
ओम शांति। अब सुनते हैं आज का अव्यक्त ज्ञान मोती। इसके लिए ऊपर दिए गए बॉक्स पर क्लिक करें।